आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे Alok Industries के क्या है अच्छे खरीदने के लेवल, क्या ये अभी बहुत अच्छे लेवल पर आ चुका है? जी हां, फिर से एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल रही है। आइए चलकर बात करेंगे, पूरा विश्लेषण करेंगे। सबसे पहले कि इनके अगर ग्रोथ प्लान्स की बात की जाए तो आने वाले समय में Alok Industries के बड़े एग्रेसिव ग्रोथ प्लान्स हैं। कैसे? देखिए, Reliance Industries के जो ऑर्डर फुलफिल नहीं हो पा रहे हैं या फिर जहां पर कैपेसिटी अवेलेबल है Alok Industries की, वो ऑर्डर Reliance Industries यहां पर ट्रांसफर कर रहा है। और साथ ही साथ में इन्होंने कई एक्सपेंशन प्लान के लिए अपना किया है ताकि इनकी एक्सपोर्ट ड्रिवन एक्टिविटी बढ़ने लगे। यहां से आगे चलकर तीन प्रोडक्ट की प्राइमरीली वो बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट करेंगे, जिसके बारे में हम बताएंगे, जिसके लिए इन्होंने ग्रोथ प्लान बहुत एग्रेसिव चल रहे हैं। Alok Industries एक बहुत बढ़िया इनोवेटिव टेक्सटाइल सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है और यहां पर अगर हम बात करें फंडामेंटली एक रीजनेबल लेवल पर अभी यहां पर है और मार्केट कैप की दृष्टि से मिड कैप company है। तो अगर आप चाहें अपने पोर्टफोलियो का पांच परसेंट तक इसमें निवेश कर सकते हैं। आइए कुछ फंडामेंटल व्यू देखते हैं Alok Industries के। तो देखिए, पॉलिस्टर में अगर इनकी बात की जाए तो सिवालासा इनके पास एक सौ चालीस मशीन है जिसकी one point seven thousand, one point seven, one hundred and seventy thousand ton per annum की कैपेसिटी है। अगर यही चीज देखें P O Y partially oriented yarn, इसमें इनकी पचासी टन पर एनम की कैपेसिटी है और F D Y fully drawn yarn में सत्तर हज़ार टन की कैपेसिटी है। तो इन सब कैपेसिटी के चलते हुए इनके पास काफी अच्छी प्रेजेंस है और ये यही नहीं कि यार्न प्रोड्यूस करते हैं बल्कि रेडी टू वियर क्लोथ्स भी जनरेट करते हैं, जिनकी यूएस में बहुत ज्यादा डिमांड है, यूके में बहुत ज्यादा डिमांड है for men, women and childrens. और ये स्लीप वियर, फाउंडेशन वेयर और आपका वर्क एंड यूनिफॉर्म, तो सब के सब प्रोड्यूस करते हैं, जो कि एक अच्छी पहल मानी जाएगी इनकी। तीन की मुख्य फैक्टर्स जो यहां पर इसको ग्रोथ दिखाएंगे वो हैं आने वाले समय में कि क्या आगे लॉन्ग टर्म में इसकी ग्रोथ बन सकती है। तो सबसे पहले देखिए, इसने जो एग्रीमेंट किए हुए हैं Reliance Industries यहां पर उनको हेल्प कर रही है। ऑर्डर्स फुलफिल जो कंप्लीट नहीं है, जिनकी कैपेसिटी खाली पड़ी हुई है, वहां पर Reliance Industries की मैनेजमेंट आकर देख रही है और साथ ही साथ में उनको ऑर्डर भी ट्रांसफर कर रही है। Reliance से जो ऑर्डर आ रहे हैं वो पार्शियली Alok में भी बन रहे हैं। तो ये इससे उनकी जो एफिशिएंसी थी, जो पिछले क्वार्टर में बताई थी कि अच्छी तरह एफिशिएंटली नहीं कर पा रहे, वो एक इंप्रूव हो गई है। Please consult financial adviser. अब देखिए इन्होंने नए प्रोडक्ट लॉन्च करने के लिए अपना एक्सपेंशन प्लान कर रहे हैं और इसके साथ में जॉइंट पार्टनरशिप कर रहे हैं, यूएस की कंपनीज के साथ पार्टनरशिप कर रहे हैं और उनके साथ में रिसर्च एंड इनोवेशन करके उनके प्रोडक्ट्स जो हैं उनकी टेस्टिंग कर रहे हैं यहाँ पर। तो उस हिसाब से ये बहुत बढ़िया company है। अब अगर हम बाथरूम लिनन मार्केट की बात करें तो उसकी एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है। इंडिया की टेक्सटाइल इंडस्ट्री करीब 30% एक्सपोर्ट को कंट्रोल करती है इंडिया का और ये सेकंड लार्जेस्ट एम्प्लॉयर है। First employer of course farming है, तो यहां पर ये अच्छी प्रयास है। जो स्टडी की गई है ये यहां से North America, South America, Europe, Africa, Asia and Australia, सारे के सारे कॉन्टिनेंट से इन्होंने डाटा को एनालाइज किया है और वहां पर बताया है। बेटर कंट्रोल ऑन कॉस्ट करना की कोशिश करें, जैसे मैंने बताया जहां पर कैपेसिटी बची हुई है वहां पर Reliance Industries के ऑर्डर फुलफिल किए जा रहे हैं, जिससे कॉस्ट को कंट्रोल मिलेगा और साथ ही साथ में ऊपर के लिए ग्रोथ रहेगा। तो देखिए ये 19 और 27 की एक रेंज बहुत बढ़िया कंसोलिडेशन रेंज चल रही है यहाँ पर काफी टाइम से, और 19 के लेवल से इसने बहुत अच्छा बाउंस बैक भी दिखाया था। आइए चलकर जरा चार्ट पर देखते हैं और समझाएंगे कि कैसे कह रहे हैं कि 19 का बहुत बढ़िया सपोर्ट रहेगा आपके लिए। इसने अगर Intraday की बात करी जाए तो फ्राइडे को मार्केट नीचे खुला, यहां पर उन्नीस रुपए तीस पैसे पे गया, फिर बीस तक गया, उसके बाद में बंद होते होते बीस रुपए के आसपास ये बंद हुआ है। ऑलमोस्ट कह सकते हैं फ्लैट टू न्यूट्रल बंद रहा है। जहां मार्केट ने थोड़ा करेक्शन दिखाया था वहां पर इसने भी अपना थोड़ा सा व्यू चेंज किया था। अब अगर हम यहां पर देखें कि क्या होंगे क्रिटिकल लेवल्स जो आपको समझने हैं, जो इसका 1870 का जो लास्ट लो है वहां से बहुत अच्छा इसका एक्सपेक्टेड बाउंस बैक है। और ऊपर की तरफ जाने के लिए ये देखिए सत्ताईस रुपए जो हमने आपको बताया उन्नीस रुपए सत्ताईस रुपए की रेंज जो हो गई है, ये एक बहुत बढ़िया रेंज है जिसमें अगर नीचे की तरफ को आता है तो आप वहां पर अपनी क्वांटिटी को एक्यूमुलेट कर सकते हैं शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स, और सत्ताईस के आसपास जाता है तो वहां पर आप अपनी थोड़ी क्वांटिटी को ऑफलोड कर सकते हैं। ये एक अच्छा प्रयास रहेगा अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के माध्यम से कुछ पैसा इसमें कमाना चाहते हैं। तो उस हिसाब से देखा जाए ये रेंज बहुत बढ़िया है। यहां पर अगर कुछ स्टडीज ऐड की जाए तो देखिए बुलिंजर बैंड काफी कंसोलिडेशन हो चुका था। ये जो बार बनी थी बहुत बढ़िया बार बनी थी। इनफैक्ट हमने खुद से और अपने खुद पेड मेंबर से 19 के आसपास, यहां पर 1980 के आसपास हमने क्वांटिटी खरीदी थी और अभी तक हमने उसको होल्ड किया हुआ है।
हमारा एक्सपेक्टेशन है कि यहां से जैसे ही इस बार 23 का लेवल टूटेगा, यहां पर 23 का लेवल टूटेगा तो वो 27 के लिए एक बहुत जल्दी ऊपर की तरफ को आगे अग्रिम होगा। तो ये अच्छा प्रयास रहेगा अगर यहां से टूट जाता है ऊपर की तरफ को। मैकडी ने एक छोटा सा सेल सिग्नल जनरेट किया है अभी कल, यहां पर इंटरेस्टिंग होगा किस तरह से मंडे के दिन मार्केट खुलता है। अगर मंडे को मार्केट ये बाउंस करके 20 रुपए के ऊपर चला जाता है तो वो शायद सिग्नल नलीफाई हो जाए। तो यहां पर ये एक अच्छा बाउंस बैक है, volume is also coming back. दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। अब देखिए चैनल का फाइव बाय फाइव रूल हमेशा ध्यान रखना, कम से कम आप 5 अलग-अलग company में निवेश कीजिए अगर आप मिड कैप company में निवेश कर रहे हैं, और एक company में मैक्सिमम 5% का आपको निवेश करना है ताकि आप को कोई चैलेंज ना हो। अगर हम बात करें इसकी वैल्यूएशन की दृष्टि से तो 15 के नीचे अंडर वैल्यू रहेगी, फेयर वैल्यू इसकी रेंज है 17 से 28 के बीच में, जहां पर काफी समय घूमेगा ये, और ओवर वैल्यू वो रेंज है, कभी अगर इस रेंज में आता है तो हो सकता है इस क्वार्टर और अगले क्वार्टर में वहां से थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग हो जाए। अब ये डेप्ट रिडक्शन प्लान इनका जो चल रहा है ये काफी अच्छा है, जिसके चलते हुए इनकी बॉटम लाइन इंप्रूव होगी। अभी काफी कॉस्ट इनकी जो है इंटरेस्ट पे करने के लिए जाती है, जब डेप्ट रिड्यूस हो जाएगा तो इंटरेस्ट पेमेंट इनका रिड्यूस करेंगे ताकि इनकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाए। अगर हम इसके टारगेट की बात करें तो देखिए हमारे हिसाब से with in 1 year timeline ये अपना नया हाई बनाने की कोशिश करेगा। जो इसका 58 का हाई है वो उसको क्रॉस करके ऊपर जाने की कोशिश करेगा अराउंड 1 ईयर टाइम फ्रेम। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इसमें निवेश कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको स्टॉक मार्केट में लर्निंग करनी है और साथ ही साथ Day Trading कर कर पैसा कमाना है तो उसके लिए आपको चीजों की बारीकियों को समझना होगा और देखना होगा कि कैसे हम लोग ट्रेड प्लेस करें, क्या एक्शन रहे, किस दिन गलती होगी तो उस दिन से भी लेसन लर्न लेना है। अगर हम फ्यूचर Option Trading के आपकी वर्कशॉप की बात करें तो हमने ये 15 दिन की वर्कशॉप अरेंज कराई है। पहला दिन फुल डे वर्कशॉप रहेगा और बाकी 14 दिन आपको लाइव मार्केट के साथ में एनालिसिस करके और आपको एजुकेशनल वीडियो के साथ में बताएंगे कि कैसे इसमें ट्रेड कर सकते हैं, क्या ट्रेड की हमने वो भी बताएंगे और आपको ट्रेड भी कराएंगे। अगर इंटरेस्टेड हैं तो आप मेल ड्रॉप कर सकते हैं। 4 वीडियो प्रस्तुत हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय।